हेलो फ्रेंड्स, मैं जय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vishesh gyan में। फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करेंगे tally prime में अगर आप Share Market में ट्रांजैक्शंस करते हैं, स्पेशली अगर मैं बात करूं तो इंट्राडे की मैं बात कर रहा हूं। आज की इस video में हम इंट्राडे की ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना सीखेंगे tally prime में। अगर आप इंट्राडे ट्रांजैक्शंस करते हैं Share Market में तो आज की ये video आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज आप इसमें बहुत सारी चीजें सीखेंगे। जैसे टैली में आप इसकी एंट्रीज कैसे करेंगे, ट्रांजैक्शंस को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, पहली चीज ये आप सीखेंगे। दूसरी चीज ये सीखेंगे कि income tax की जो रिटर्न है, कौन सी रिटर्न फाइल करनी पड़ सकती है और कैसे उसे रिपोर्ट करना है, ये आप सीखेंगे। तीसरी चीज आप ये सीखेंगे कि इसकी टर्नओवर को कैसे कैलकुलेट करना है और क्या इसके ऊपर ऑडिट income tax में एप्लीकेबल होगी कि नहीं होगी, होगी तो कितने टर्नओवर पर होगी। इवन जब अगर हम जीएसटी की कैलकुलेशन करते हैं एग्रीगेट टर्नओवर की, तो वहां पर जो हम थ्रेशोल्ड लिमिट चेक करते हैं रजिस्ट्रेशन लेने के लिए, तो वहां पर जो इससे होने वाली प्रॉफिट या लॉस है उसे हम वहां पर लेंगे कि नहीं, मतलब उस अमाउंट को कैलकुलेट करने के लिए इंट्राडे ट्रांजैक्शंस का जो प्रॉफिट है उसे वहां लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा, ये सारी चीज की डिस्कशन आज की इस video में हम करने जा रहे हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, हम यहाँ पर ये जान लेते हैं कि इंट्राडे ट्रांजैक्शंस क्या होती है। ये उन लोगों के लिए है जो लोग बिगनर हैं, जिन्हें नहीं पता है कि इंट्राडे ट्रांजैक्शंस क्या होती है। यहां पर मैं ब्रीफ में बताऊंगा, ज्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। अगर आप एक दिन के अंदर ही किसी भी ब्रोकर के थ्रू कोई भी शेयर को परचेज करते हैं और सेम डे आप सेल कर देते हैं, तो इससे होने वाला जो भी प्रॉफिट या लॉस है वो इंट्राडे ट्रांजैक्शंस के अंदर आता है और इसे income tax में स्पेक्यूलेटिव इनकम कहा जाता है, यानी स्पेक्यूलेटिव बिजनेस कहा जाता है, यानी सट्टा। ठीक है, income tax में इसे इस तरीके से डिफाइन किया गया है कि ये एक सट्टेबाजी है, जस्ट लाइक इस तरीके से डिफाइन किया गया है। तो आपने समझ लिया कि अगर आप एक ही दिन के अंदर किसी शेयर को परचेज करते हैं और सेम डे सेल कर देते हैं, चाहे आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो, आप अगर उसे सेल कर देते हैं तो ये इंट्राडे ट्रांजैक्शंस होती है। यहां पर एक क्लियरिटी मैं दे दूं, जब भी आप किसी ब्रोकर के थ्रू ऐसा काम करते हैं, यानी ऐसी ट्रांजैक्शंस करते हैं, तो वहां पर आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। एक ऑप्शन होता है इंट्राडे का, एक होता है डिलीवरी का। जब आप शेयर को परचेज करते हैं यानी बाय करते हैं, तो कई लोग, जो लोग इस काम में माहिर हैं, जिन जिन लोगों का यही काम है, जो लोग अच्छे तरीके से जानते हैं कि कैसे शेयर की खरीद बिक्री करनी है और कैसे उससे प्रॉफिट अर्न करना है, तो वो वहां पर इंट्राडे का ऑप्शन चूज करते हैं जब वो बाय करते हैं। ठीक है, क्योंकि वहां पर सिर्फ एक ब्रोकरेज चार्ज लगती है और छोटी मोटी कोई चार्ज लगती होगी तो मुझे ज्यादा आइडिया नहीं, लेकिन एक ब्रोकरेज चार्ज लगती है, ठीक है, ट्रेडिंग करने पर। लेकिन अगर वहीं पर आप कोई शेयर डिलीवरी में बाय कर लेते हैं, याद रखिएगा मैं डिलीवरी शब्द का यूज कर रहा हूं, अगर आप कोई भी शेयर डिलीवरी में बाय कर लेते हैं तो वहां पर आपको एसटीटी चार्जेस लगती है, आईजीएसटी लगती है और उसके अलावा आपको स्टाम्प ड्यूटी लगती है, ब्रोकरेज भी लगती है, इस तरीके की कई चार्जेस लगती हैं। तो जिन लोगों को इस फील्ड में बहुत एक्सपीरियंस है तो वो लोग इंट्राडे का जो ऑप्शन है उसे चूज करते हैं अपनी ब्रोकरेज और चार्जेस वगैरह को बचाने के लिए। ठीक है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो लोग, जिन लोगों को एक्सपीरियंस नहीं है, वो क्या करते हैं, डिलीवरी में किसी शेयर को परचेज कर लेते हैं, वो चार्जेस की फिक्र नहीं करते हैं, ठीक है। जो भी उन्हें ब्रोकरेज लगती है या चार्जेस लगती है, या मानकर चलिए मेंटेनेंस चार्जेस लगती है, या इसके अलावा जो ट्रांजैक्शन चार्जेस जो ब्रोकर लेता है वो भी लगती है, इन सारी चीजों की वो परवाह नहीं करते हैं। वो ये देखते हैं कि मैंने डिलीवरी में स्टॉक परचेज कर लिया, अगर इसमें प्रॉफिट हुई तो मैं क्या करूंगा, प्रॉफिट बुक करूंगा, अदरवाइज मैं इसे कैरी करूंगा नेक्स्ट डे के लिए। अदरवाइज वो क्या करेंगे, नेक्स्ट डे के लिए कैरी करेंगे। क्योंकि अगर आप डिलीवरी में शेयर किसी, अ, किसी भी शेयर को परचेज कर लेते हैं, बाय कर लेते हैं, तो अब आपकी मर्जी होती है आप उसे सेम डे में बेचें या अनदर डे में बेचें, चाहे आप एक साल में बेचें या एक दिन में बेचें, वो आपकी मर्जी होती है अगर आप किसी शेयर को डिलीवरी में परचेज कर लेते हैं। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, अगर आपने किसी भी शेयर को डिलीवरी में बाय किया है, याद रखिएगा डिलीवरी में बाय किया है और आपने उसे सेम डे बेच दिया है, तो भी यहां पर ये इंट्राडे ट्रांजैक्शंस कहलाएगी। अगर आपने डिलीवरी में बाय किया और आपने सेम डे बेच दिया तो भी ये इंट्राडे ट्रांजैक्शंस कहलाएगी। अगर आपने एक दिन होल्ड कर लिया, उसके नेक्स्ट डे बेचा और 12 महीने के अंदर बेचा, जिस डेट को आपने परचेज किया है वहां से 12 महीने के अंदर बेचा और एक दिन बाद, अ, बेचा खरीदने के, तो वहां से होने वाली जो भी इनकम होगी वो कैपिटल गेन होगी और एसटीसीजी होगी, यानी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगी। और यही अगर आपने जो शेयर आपने डिलीवरी में परचेज किया है उसे आपने खरीद डेट से 12 महीने बाद बेचा तो वहां पर भी कैपिटल गेन होगी, लेकिन वहां पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगी। ये थोड़ी सी बेसिक मैंने आपकी क्लियर कर दी। तो यहाँ पर मेरा मेन मोटो आपको डिलीवरी के बारे में ये बताने का था कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं कोई शेयर को परचेस कर रहा हूं डिलीवरी में और मैं सेम डे अगर मुझे प्रॉफिट दिख रही है मैं बेच दे रहा हूं, तो ये मेरी एसटीसीजी होगी, यानी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगी। तो ऐसा नहीं है, सेम डे अगर आप बेचेंगे तो वो ऑटोमेटिक इंट्राडे ट्रांजेक्शंस में रिकॉर्ड हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप डिलीवरी में इसमें सॉरी इंट्राडे में उसे लेते हैं, यानी जब आप बाय करते हैं तो इंट्राडे में करते हैं, तो वो तो इंट्राडे है ही, वो ट्रांजैक्शंस तो इंट्राडे है ही। और इस केस में क्या है कि आप बेचें या ना बेचें, जो भी मार्केट क्लोज होने का टाइम है वहां पर अगर आपने नहीं बेचा, अपने से नहीं बेचा, तो वो जैसे मार्केट क्लोज होगी, तीन पंद्रह या साढ़े तीन के आसपास मार्केट क्लोज होती है, वहां पर वो ऑटोमेटिक आपका बिक जाएगा, चाहे आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो। तो आपको समझ में आ गया होगा, जो लोग बिगिनर हैं उन्हें समझ में आ गया होगा कि ये ट्रांजैक्शंस क्या होती है, इंट्राडे ट्रांजैक्शंस क्या होती है। सिंपली अगर मैं समराइज करूं इस बात को, तो अगर आप Share Market में एक दिन में ही किसी शेयर को परचेज या सेल करते हैं, उससे होने वाली प्रॉफिट या सेल इंट्राडे ट्रांजैक्शंस कहलाई जाती है। अब आ जाइए कि हम इसके एंट्रीज टैली में कैसे करेंगे। तो इसके दो तीन तरीके हैं, लेकिन एक जो सबसे बेस्ट तरीका है जिसमें आप इजीली अपनी एंट्रीज कर सकते हैं और उसमें ज्यादा आपकी टैली के अंदर लेजर्स आपको बनाने की रिक्वायर्ड नहीं है, तो वो मैं सबसे पहले बता देता हूं। इसके अलावा जो एक डिफिकल्ट तरीका है वो भी बता दूंगा आपको, जो बेटर लगे आप उसे चूज कर सकते हैं अपने केस में। फ्रेंड्स, एंट्रीज को करने से पहले मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट दिखा रहा हूं जो मैंने डाउनलोड किया, जो मुझे मेल पर भेजा गया है। देखिए, मैंने ये जो CDSL का शेयर है इससे डिलीवरी में बाय किया, तो यहाँ पर देखिए आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट के अंदर साफ साफ दिखाई दे रहा है डिलीवरी। और ये जो आंध्रा शुगर्स है या इसके अलावा फिर जो CDSL का मैंने शेयर बाय किया है, फिर सारे गामा का जो शेयर बाय किया है, ये सारे मैंने डिलीवरी में किए हैं, लेकिन मैंने सेम डे में ही जैसे मुझे प्रॉफिट दिखी मैंने बेच दिया। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ट्रेडिंग लिखकर आ गया है। ट्रेडिंग का मतलब ये इंट्राडे ट्रेडिंग की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पर मैं एफ एंड ओ की बात नहीं कर रहा हूँ, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी फिलहाल इंट्राडे की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडिंग है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रेडिंग लिख कर आया है। तो इससे भी आप समझ जाइएगा, जब आप कॉन्ट्रैक्ट नोट देखिएगा जो आपको मेल पर भेजा जाएगा, सेम डे आपको इवनिंग तक या सेकेंड डे आपको भेज दिया जाता है, हर, हर ब्रोकर के केस में अलग-अलग होता है, तो फिर आप वहां पर चेक कर सकते हैं कि कौन सी ट्रांजेक्शन्स है। इसी को देख के आपको एंट्रीज पास करनी है, यानी आपने आज जो भी ट्रांजेक्शन्स की आपको तुरंत एंट्रीज नहीं पास करनी है, आपके पास जब कॉन्ट्रैक्ट नोट आ जाए उसको देखकर ही आप एंट्रीज को अपनी पास करेंगे। यहां पर देख सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं ग्रैंड टोटल, जो भी आपका इंट्राडे का ट्रांजेक्शन्स होगा, याद रखिएगा उस केस में क्या है, आपको यहाँ ग्रैंड टोटल में दिखा दिया जाएगा कि आपको फायदा हुआ है या लॉस हुआ है। अगर यहाँ पर माइनस का साइन नहीं है यानी आपको ये प्रॉफिट हुई है, अगर यहाँ पर माइनस का साइन है तो यहाँ पर इसका मतलब है कि उस ट्रांजेक्शन्स के अंदर आपने लॉस बुक किया है, ठीक है। और इसके अंदर चार्जेस वगैरह घटा दिए गए हैं, ऑलरेडी यहाँ पर घट कराया हुआ है। आप अगर यहाँ पर रेट चेक करेंगे, अगर दो सौ पंचानवे से एक सौ आठ पॉइंट पचहत्तर को गुना करेंगे यानी मल्टीप्लाई करेंगे, और फिर यहाँ पर जो सेल हुआ है इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो डिफरेंस आएगा अमाउंट यानी जो प्रॉफिट होगी उसमें जब आप ये तीनों चार्जेस हटा देंगे, ब्रोकरेज, एसटीटी और इसके अलावा ये जो अदर चार्जेस है, उसके बाद जो बचेगा वो यही फिगर बचेगा आपका दो सौ साठ रुपया चौसठ पैसा, ठीक है। और आप फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज चेक कर सकते हैं, जब आप इंट्राडे करते हैं तो आपको ब्रोकरेज चार्ज लगती है, यहाँ पर देख सकते हैं। जब आप डिलीवरी में कोई भी शेयर बाय करते हैं और उसे नेक्स्ट डे बेचते हैं तो आपको ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगती है। लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा कि क्योंकि मैंने यहाँ पर ये जो शेयर है ये मैंने बाय किया है डिलीवरी में, भले बेचा मैंने मतलब सेम डे है लेकिन बाय तो मैंने डिलीवरी में किया है, तो मुझे ये एसटीटी और अदर चार्जेस लग चुके हैं, इसके अंदर आईजीएसटी, स्टाम्प ड्यूटी वगैरह सब कुछ है, तो ये मुझे लग चुकी है। अगर मैंने इसे इंट्राडे में ही बाय किया होता तो यहाँ पर सिर्फ मुझे ब्रोकरेज लगता है, ये सारी चार्जेस नहीं लगती, ठीक है। इसके अलावा जो आपकी ब्रोकर चार्ज लेता है वो भी चार्ज मुझे इंट्राडे के केस में नहीं लगेगी। बाकी कुछ आ, हर ब्रोकर के केस में कुछ ना कुछ चीजें अलग होती है, वो आप अपने ब्रोकर की जो टर्म्स एंड कंडीशन वहां से समझ सकते हैं। ये मैंने सिर्फ आपको बेसिक नॉलेज दी है, ठीक है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, इस केस में आपको एंट्री कैसे करनी है। मेरी अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी है जिसमें मैंने डिलीवरी की एंट्रीज करना बताया है, तो आपको पता चल गया होगा कि अगर आप शेयर को डिलीवरी में लेते हैं और फिर उसे लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म में बेचते हैं तो आपको कैसे एंट्री करनी है। अगर आपने video नहीं देखी है तो मेरी इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। आज जो मैं बताऊंगा, आज की video में आपको ज्यादा लेजर्स मैं यूज करके नहीं दिखाऊंगा। जो मैंने फर्स्ट आपको ऑप्शन बताया एंट्री करने का, उसमें सिंपल एंट्री होगी। आप यहां पर देख सकते हैं कि आपको प्रॉफिट कितनी हुई है, दो सौ साठ रुपया चौसठ पैसा। इसी तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर इक्यानवे रुपया दो पैसा। इसी तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं पांच सौ तिरपन रुपया, यानी ये तीन प्रॉफिट है। यहाँ पर मैं छियालीस हजार वाली इसलिए नहीं ले रहा हूं क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डिलीवरी है। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट नोट में क्या लिखा हुआ है, ये डिलीवरी की ट्रांजेक्शन है, ठीक है। यानी मैंने एक दिन पहले परचेज किया होगा, दूसरे दिन सेल किया होगा या उसके बाद सेल किया होगा, इसीलिए ये डिलीवरी ट्रांजेक्शन है। यहाँ पर जिसमें जिसमें ट्रेडिंग लिखा हुआ है वही प्रॉफिट आपको यहां से लेनी है, या लॉस, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस, उसी को आपको यहां से लेना है। तो आपको ये तीनों कैलकुलेट कर लेना है। मैं कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर ले रहा हूं। फर्स्ट जो एंट्री है एकदम सिंपल होने वाली है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है। दो सौ साठ रुपया चौसठ पैसा, इक्यानवे रुपया दो पैसा प्लस पांच सौ तिरपन रुपया, नौ सौ चार रुपया छियासठ पैसा मैंने अर्न किया है, ठीक है। अब ये जो है ये ब्रोकरेज हटा कर है, ठीक है। मैं चाहूं तो यहां पर ये कर सकता हूं कि इसमें जो भी यहां पर ब्रोकरेज लगी है, जो भी इस पर ब्रोकरेज लगी है, मैं उसे इसमें इसमें मैं ऐड कर सकता हूं। ऐड कर दूंगा तो मेरी नेट प्रॉफिट आ जाएगी, जो भी मेरी ग्रॉस प्रॉफिट, सॉरी नेट तो प्रॉफिट ये है, ग्रॉस प्रॉफिट मेरी वो आ जाएगी अगर मैं ये ब्रोकरेज को ऐड कर दूं। तो आप दो तरीके से एंट्री कर सकते हैं, या तो आप डायरेक्ट इसे लेकर एंट्री कर सकते हैं, जो आपको यहाँ पर प्रॉफिट दिख रही है इसे ही लेकर आप एंट्री कर लीजिए, या इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि पहले इसमें ब्रोकरेज जोड़ दीजिए, वो कीजिए, फिर ब्रोकरेज की अलग से एंट्री कर लीजिए। दोनों केस आपके सामने है। अभी मैं आपको दिखाता हूं कि एंट्री कैसे करनी है। नौ सौ चार रुपया छियासठ पैसा की मुझे कमाई हुई है। तो अभी हमें आ जाना है वाउचर में। वाउचर में आने के बाद हमें जर्नल वाउचर में आ जाना है। और यहाँ पर मैं इसमें जाने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं जो कि मैंने पिछले video में बताई है। हमें यहाँ पर एक वाउचर क्रिएट करना होगा, स्टॉक या इंट्राडे, इंट्राडे नाम से करेंगे, ठीक है, इंट्राडे ट्रांजैक्शंस, क्योंकि हम इंट्राडे ट्रांजैक्शंस बुक कर रहे हैं तो हम इसी नाम से वाउचर क्रिएट करेंगे जर्नल के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर हम कर देंगे इसे मैनुअल। ये हमारा वाउचर क्रिएट हो गया। अब हमें आना है अकाउंटिंग वाउचर में। यहाँ आने के बाद हमें जर्नल पर क्लिक करना है और हमें इसके अंदर जाके एंट्री करनी है, इंट्राडे ट्रांजैक्शंस के अंदर जाके एंट्री करनी है। और यहाँ पर जो डेट है, जहां पर मैं कर्सर हिला रहा हूं, यहाँ पर डेट डाल देंगे, जिस डेट को आपकी ट्रांजैक्शन हुई है, यानी कॉन्ट्रैक्ट नोट पर जो डेट है वो डाल देंगे। मान लीजिए मेरे केस में एक तीन फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, एक चार कर देता हूँ, एक तीन नहीं, ठीक है, एक तीन भी ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर मैं जो कॉन्ट्रैक्ट नोट में जो नंबर होगा कॉन्ट्रैक्ट का, वो मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ, ठीक है, वो डाल देंगे तो ज्यादा बेहतर है। अब यहाँ पर क्या करना है, अब यहाँ पर आपको करना है यहाँ पर आपको पहले तो एक लेजर बनाना है अपने ब्रोकर का। मान लीजिए मेरा एंजल वन में अकाउंट है, आपका जिसमें आप उसका अकाउंट मतलब यहाँ पर लेजर बना लेंगे। अब यहाँ पर मैं मैं इसे डालूंगा सनरे क्रेडिटर में, आप बैंक में भी डाल सकते हैं, बैंक अकाउंट में भी डाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, अमाउंट डालना है नौ सौ चार रुपया छियासठ पैसा, ठीक है। और यहाँ पर मुझे लिखना है, लेजर बनाना है इंट्राडे प्रॉफिट, ठीक है, और इसे डाल दूंगा मैं कैपिटल अकाउंट में। हो गया। इसके अलावा मैं नरेशन में यहाँ पर टाइप कर लूंगा जो भी चीजें, यानी कि जैसे मैंने आंध्रा का जो शेयर है मैंने किस रेट में परचेज किया, टोटल कितनी क्वांटिटी परचेज की, फिर उसके बगल में लिखूं, लिखूंगा, जैसे मानकर चलिए मैं यहाँ पर लिख के भी दिखाता हूँ, आंध्रा शुगर लिमिटेड बाय दो सौ पंचानवे शेयर मैंने बाय किए थे, एक सौ आठ रुपया पचहत्तर पैसा, आई थिंक वही होगा अमाउंट, देख लेते हैं, हाँ पचहत्तर पैसा। एंड सेल दो सौ पंचानवे इंटू एक सौ नौ रुपया पचहत्तर पैसा। इस तरीके से हम और भी जो भी चीजें हैं, मतलब जो भी मैंने परचेज या सेल किया है, सारी चीजें मैं यहाँ पर लिख सकता हूं। मुझे यहाँ पर कोई लेजर वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स आप यहाँ पर एक बात समझिए, आपको क्या करना है, ये जो आप अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं। यहाँ पर कोई शेयर को आप होल्ड तो कर नहीं रहे हैं कि उसे आपको बैलेंस शीट में दिखाना है कि मैंने कितने में खरीदा कितने में बेचा। यहाँ पर आपको हर दिन की प्रॉफिट को बुक करना है और अपनी टैली में ये मेंटेन करके चलना है कि मैंने आज के दिन कितना कमाया, कल के दिन कितना कमाया, ठीक है, यही चलना है। और जब आप इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करेंगे तो वहां पर भी आपको यही चीज देखनी है कि आपका टोटल टर्नओवर क्या है और आपने कितना कमाया, वहां पर आपने किस शेयर में पैसा लगाया, कितनी क्वांटिटी में लगाया, किस शेयर में बेचा, वहां इस सारी चीजों से कोई मतलब नहीं है। तो इतनी सिंपल एंट्री है। अब इसे अगर हम कॉम्प्लिकेटेड करना चाहें तो हम कर सकते हैं, हम सारे शेयर्स के लिए एक लेजर बना सकते हैं, फिर पूरे शेयर्स को लेते हुए जैसे कॉन्ट्रैक्ट नोट को पूरा समझिए आप टैली में उतारना चाहते हैं जैसे डिलीवरी के केस में होता है वैसे आप चाहें तो कर सकते हैं। वो भी केस मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं कि अगर वैसे चाहें तो आप वैसे भी कर सकते हैं। वो डिलीवरी के केस में तो ठीक है क्योंकि वहां पर आप शेयर्स को होल्ड करते हैं, यहां पर तो आप सेम डे खरीद रहे हैं, सेम डे बेच रहे हैं, चाहे आप कितना ही ट्रांजेक्शन क्यों नहीं कर रहे हैं। अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं तो आप सेम डे में खरीद रहे हैं, सेम डे में सारे शेयर्स बेच दे रहे हैं, तो फिर आपके पास होल्ड रहा क्या जो आप बैलेंस शीट में दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है। हाँ, यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हैं, जैसे मान कर चलिए, जैसे मैंने आपको बताया ना कि अगर आप ग्रॉस प्रॉफिट लेना चाहते हैं, आ, मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जैसे ये जो चार्जेस आ रही है इसे अगर आप इसमें ऐड कर दें, ठीक है, तो आपकी ग्रॉस प्रॉफिट निकल जाएगी। तो वो आप यहाँ पर डालेंगे, जहां पर इंट्राडे प्रॉफिट में आपने नौ सौ चार रुपया लिखा है, यहाँ पर नौ सौ चार नहीं होगा, जो आ जाएगी ब्रोकरेज वगैरह जोड़ने के बाद, वो आप यहाँ पर डालेंगे। एंजल वन में वही आएगा ऊपर, और इसके अलावा सॉरी एंजल वन में वो नहीं आएगा, यहाँ पर एक डेबिट होगा, मैं आपको एक मिनट करके भी दिखा देता हूँ।
सपोज कीजिए ब्रोकरेज, इस तरीके से लेजर बना, अंडर कैपिटल अकाउंट ही रखेंगे, ठीक है। ये मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूं, यहां पर मैं क्लियर कर दूं, जैसे मानकर चलिए आपका सिर्फ यही काम नहीं है, सिर्फ आपका यही काम नहीं है कि मैं सिर्फ शेयर्स में पैसे लगाता हूं और यहीं से अर्निंग करता हूं, ये आपका समझिए पार्ट टाइम काम है। मैं उन लोगों के लिए स्पेशली बता रहा हूं, क्योंकि जिन लोगों का यही काम है तो वहां पर कैपिटल अकाउंट में, आ, वो जो मैंने अभी इंट्राडे का जो लेजर बनाया वहां नहीं जाएगा, वो पी एंड एल में जाएगा, ठीक है। ये भी पी एंड एल में जाएगा, ये एक्सपेंस होगा। यहाँ पर मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिनके पास बिजनेस भी है या सैलरी से भी अर्निंग कर रहे हैं, इंटरेस्ट से भी अर्निंग हो रही है, साथ में ये भी चल रहा है, यानी ये उनका पार्ट टाइम बिजनेस है, ठीक है। मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पर मानकर चलिए सौ रुपए की डेबिट करेंगे, सॉरी पहले हम इसे डेबिट करेंगे, और सौ रुपए की मानकर चलिए मेरी क्या है, ब्रोकरेज है, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं। और यहां पर मेरा, मैं इंट्राडे का जो प्रॉफिट है इसे ले रहा हूं। ये मैंने अभी कैलकुलेट नहीं किया है, सिर्फ मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे बताया कि अगर आप ब्रोकरेज को भी, आ, डाल के रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से एंट्री करेंगे। सिंपल एंट्री है, पर डे इसी तरीके से आप एंट्री करेंगे। और अगर मानकर चलिए आपको लॉस होता है, सपोज कीजिए आपको लॉस भी तो हो सकता है, तो उस केस में आप लेजर चाहें तो ये यूज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि एक आप अनदर लेजर बना लीजिए इंट्राडे लॉस का। अब उस केस में क्या होगा वो भी मैं एंट्री करके दिखा देता हूं। यहां पर मैं इंट्राडे लॉस का लेजर बना रहा हूं, ठीक है। यहां पर मानकर चलिए मुझे एक हजार का लॉस हुआ, तो अब ये डेबिट हो जाएगा, इंट्राडे लॉस का जो लेजर है ये डेबिट होगा। हमेशा याद रखिएगा प्रॉफिट के केस में जो इंट्राडे प्रॉफिट है वो क्रेडिट होगा, लॉस के केस में जो इंट्राडे लॉस है वो डेबिट होगा, ठीक है। और ये ब्रोकर, ब्रोकरेज तो डेबिट होगी ही, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा एंजल वन यहां पर क्रेडिट हो जाएगा। ये हो जाएगी फ्रेंड्स आपकी एंट्रीज, ठीक है। इस तरीके से आपको एंट्री करनी है। और यहां पर यह भी याद रखिएगा कि यहां पर ये जो प्रॉफिट है उस समय नौ सौ रुपए हो जाएगी, क्योंकि दोनों माइनस में होगी, ब्रोकरेज भी माइनस में होगी, वो भी माइनस में होगी, तो यहां पर उसमें माइनस नहीं करना है, ठीक है, अलग से दोनों को दिखा देना है, ठीक है। इस तरीके से आपकी ये एंट्री हो जाएगी, ये इस तरीके से आपकी सिंपल एंट्री होगी। अब यहां पर आइए, अगर मैं कॉम्प्लिकेटेड एंट्री करना चाहूं, फिलहाल मैं एक काम करता हूं, मैं वापस से उस एंट्री को कर लेता हूं और यहां से अभी फिलहाल मैं ब्रोकरेज हटा देता हूं और इंट्राडे प्रॉफिट यहाँ कर देता हूं नौ सौ, कितना था हमने देखा था, नौ सौ चार रुपया छियासठ पैसा, नौ सौ, नौ सौ चार रुपया छियासठ पैसा। और नरेशन में आप चाहें तो पूरी चीजें टाइप कर सकते हैं, फिलहाल मैं स्किप कर रहा हूं। अब आ जाइए इसका इफेक्ट कैसे पड़ता है ये देख लेते हैं। बैलेंस शीट में आ जाइए, सबसे पहले आप कैपिटल अकाउंट में आ जाइए, यहाँ पर इंट्राडे प्रॉफिट आपको क्रेडिट साइड रिफ्लेक्ट हो रही है, इसी तरीके से आपकी ये रिफ्लेक्ट होती रहेगी।
अब आ जाइए फ्रेंड्स आगे वो सेकंड एंट्री जानने से पहले कि वो कैसे करनी है। ऐसे उसकी रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। उसको जानने से पहले मैं ये आपको बता दूं कि अगर income tax की हम बात करें तो वहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये स्पेकुलेटिव बिजनेस है, यानी वहां पर इसे सट्टेबाजी समझा जाता है, तो उसकी रिटर्न कैसे फाइल करनी है, कौन सी आईटीआर भरनी है, वो मैं आपको आगे बता रहा हूं। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि इसकी जो टर्नओवर है वो कैसे कैलकुलेट होगी। जैसे अगर डिलीवरी के केस में हम बात करें तो जिस आ, आ, शेयर को हम सेल कर रहे हैं उसकी जो फाइनल वैल्यू आती है, सेल वैल्यू, याद रखिएगा मैं सेल वैल्यू वर्ड यूज कर रहा हूं, सेल वैल्यू मानकर चलिए मैंने सौ रुपए में आ, आ, कोई शेयर बेचा और उसकी क्वांटिटी है 200, तो 100 से जब हम 200 को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट आएगा, यानी जो बीस हजार है ये हो जाती है डिलीवरी के केस में टर्नओवर। यानी जो सेल वैल्यू आती है, जितनी भी सेल वैल्यू आएगी आपके पूरे साल में, जितनी बार भी आपने शेयर्स को सेल किया होगा डिलीवरी के केस में, तो वहां पर जो भी उसकी फाइनल वैल्यू होगी उसे हम कैलकुलेट करेंगे और टर्नओवर निकल जाएगी हमारी, पहली बात। लेकिन इंट्राडे में ऐसा नहीं होता। इंट्राडे में क्या होता है कि जो भी आप प्रॉफिट या लॉस बुक करते हैं पूरे साल के अंदर, जो भी आप करते हैं पर डे के हिसाब से जो भी आप प्रॉफिट और लॉस बुक करते हैं, तो पूरे साल में जितना भी आपने प्रॉफिट और लॉस बुक किया है वहां पर इन दोनों को जोड़ा जाता है। यहां पर एब्सोल्यूट प्रॉफिट और लॉस को बुक मतलब प्लस करके तब टर्नओवर निकाली जाती है। जैसे मानकर चलिए यहां पर मैंने नौ सौ चार रुपये छियासठ पैसे कमाया, इसी तरीके से मानकर चलिए कल को मैं तीन सौ रुपये लॉस कर देता, ठीक है, तो जो भी मेरे साल में मानकर चलिए इस प्रॉफिट और लॉस को देखकर दोनों को जो जब मैं जोड़ता और मानकर चलिए मुझे दस लाख का टर्नओवर निकलता, तो ये मेरी टर्नओवर होती, यानी जो मेरी प्रॉफिट हुई या जो मेरा लॉस हुआ इन दोनों को जब हम जोड़ देंगे तो यहां पर एब्सोल्यूट अमाउंट निकलेगी प्रॉफिट और लॉस की, ये हमारी टर्नओवर होगी इंट्राडे के केस में। तो यहां पर अब कई लोग ये पूछते हैं कि हमारी ऑडिट की रिक्वायर्ड है कि नहीं इस केस में, तो यहां पर ये मैं बता दूं कि पहले तो आप ये समझ लीजिए कि इतने बड़े अमाउंट को छू पाना, इतने बड़े अमाउंट को छू पाना, एक करोड़ दो करोड़ अमाउंट को छू पाना, इसमें हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि यहां पर आपकी जो सेल वैल्यू है उसे टर्नओवर नहीं माना जाता, यहां पर आपकी प्रॉफिट या लॉस को जोड़कर टर्नओवर माना जाता है। तो एक दो करोड़ ट्रांजैक्शंस को ले जाना हर किसी के बस की बात नहीं है इंट्राडे में, ठीक है, ये वही लोग ले जा पाते हैं जो लोग एक्सपर्ट्स हैं, ठीक है। तो ये तो पहले आपने समझ लिया कि पहले तो आपको इसके बारे में टेंशन नहीं लेनी अगर आपकी छोटी मोटी प्रॉफिट है तो। लेकिन अगर आपकी मान लीजिए टर्नओवर करोड़ों में और आप अच्छा खासा इससे अर्न कर रहे हैं, तो उस केस में मैं बता दूं कि ऐसे तो ऑडिट का जो है रिक्वायरमेंट वो एक करोड़ तक है। एक करोड़ के बाद अगर आपकी टर्नओवर होती है तो आपको ऑडिट करवानी पड़ती है, ठीक है, सेक्शन 44 ए बी में।
लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत से लोग बोलते हैं कि हम यहाँ पर सेक्शन 44 एडी का यूज कर सकते हैं, यानी आईटीआर 4 अगर हम फाइल कर रहे हैं प्रिजम्पटिव टैक्सेशन में तो यहाँ पर हमारी जो टर्नओवर है वो 2 करोड़ हो जाएगी। और अगर हम 6-8% प्रॉफिट दिखा देते हैं, क्योंकि ये नॉन, अ, मतलब कैश ट्रांजैक्शन है, तो यहाँ पर हम 6% प्रॉफिट दिखाकर 2 करोड़ टर्नओवर तक की बेनिफिट ले सकते हैं। तो बहुत से सीए से मैंने ये एडवाइस ली कि क्या हम इस तरीके की इनकम जो कि स्पेकुलेटिव बिजनेस है इसे हम आईटीआर 4 में डाल सकते हैं। तो उनका कहना था पहली बात तो वहां पर स्पेकुलेटिव बिजनेस के लिए कोई फील्ड ही नहीं दी गई है, और ऐसे भी आप आईटीआर 4 में कैपिटल गेन की इनकम तो डाल ही नहीं सकते, पहली बात ये आपको पता होनी चाहिए। और स्पेकुलेटिव बिजनेस के लिए भी वहां पर कोई ऑप्शंस नहीं है। इसके लिए जो रिलीवेंट, अ, आपकी आईटीआर है वो आईटीआर 3 होती है, क्योंकि वहां पर आपको स्पेकुलेटिव बिजनेस के लिए, अ, कॉलम्स दिए गए हैं, ठीक है। तो नॉर्मली इस केस में आपको आईटीआर 3 फाइल करनी होती है और आपकी जो टर्नओवर है वो 1 करोड़ मानी जाती है अगर सेक्शन 44 एबी की मैं बात करूं। लेकिन क्योंकि ये जो ट्रांजैक्शंस है, अगर आप मानकर चलिए सिर्फ इंट्राडे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ आप क्या कर रहे हैं, इंट्राडे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, तो वहां पर आप 10 करोड़ की टर्नओवर का भी बेनिफिट ले सकते हैं। अगर आपकी जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस है वो आपकी टोटल टर्नओवर की 95% है, यानी मानकर चलिए आपकी टर्नओवर, अ, 10 करोड़ है, फॉर एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ 10 करोड़ से थोड़ी कमी है, 10 करोड़ है, तो वहां पर अगर आप 9.5 करोड़ की जो भी आपकी ट्रांजैक्शंस है वो डिजिटली हुई है, यानी कैश में नहीं हुई है, तो उस केस में आप 10 करोड़ की जो टर्नओवर है उसका बेनिफिट ले सकते हैं, अगर सिर्फ आपकी इसी से, आ, मतलब जो भी है बिजनेस है और ये जो भी आपकी प्रॉफिट होती है इसी से होती है, यानी सिर्फ आपका यही काम है इंट्राडे ट्रांजैक्शंस करना। लेकिन अगर मानकर चलिए इसके साथ आपकी बिजनेस इनकम भी है, आप बिजनेस से भी अर्न करते हैं, तो वहां पर फिर आपको अपनी जो कैश की लिमिट है कि मतलब कैश का जो भी ट्रांजेक्शन है वो आपको चेक करना पड़ेगा। वहां पर आप सेक्शन 44 एडी का तो यूज नहीं कर सकते, यानी आईटीआर 4 तो नहीं फाइल कर सकते क्योंकि आपकी साथ में ये भी इनकम है। मेरे अनुसार जो मैंने एडवाइस ली है वहां पर आप आईटीआर 3 ही फाइल करेंगे, तो वहां पर आपके ऊपर 1 करोड़ की ही टर्नओवर एप्लीकेबल होगी। वहां पर 10 करोड़ की, आ, उस केस में होगी जब आपकी पूरी 95% जो ट्रांजेक्शन है वो कैश फ्री हो, यानी डिजिटल हो, तो वैसा बहुत ही कम लोगों के केस में होता है, तो वहां 1 करोड़ की आपकी टर्नओवर के बाद ऑडिट होगी मेरे अनुसार। और फ्रेंड्स आप में से कई लोग ये भी सोचते होंगे कि अगर मानकर चलिए हमारी पूरे साल में 10-20 हज़ार 25 हज़ार की प्रॉफिट है और हम बिजनेस से भी अर्न कर रहे हैं, वहीं से हमारी मेन सोर्स ऑफ इनकम है, यहाँ से तो हम 10-15 हज़ार रुपये अर्न करते हैं पूरे साल में, तो क्या हमें तब भी आईटीआर 3 में जाके स्पेकुलेटिव बिजनेस में ही दिखाना होगा? तो सही तरीका तो यही है, लॉ में भी यही लिखा है, लेकिन बहुत से लोग या बहुत से जो लॉयर्स या सीए हैं वो आपको ये भी सजेशन देते हैं कि आप एक काम कर सकते हैं, अगर मानकर चलिए आप आईटीआर 4, आईटीआर 1 ये सारी चीज़ें फाइल कर रहे हैं और आप इससे इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में दिखाना चाहते हैं क्योंकि ये बहुत ही छोटा अमाउंट है, तो आप दिखा सकते हैं, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में जाकर आप दिखा सकते हैं। ऐसा रिकमेंडेड किया जाता है, लेकिन लॉ में ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं है।
लॉ में तो आपको साफ कहा गया है कि अगर स्पेकुलेटिव बिजनेस है तो आप उसी के अंदर ही इसे डालेंगे। अब फ्रेंड्स हम ये भी जान लेते हैं कि क्या जीएसटी की जो टर्नओवर है उसकी जब हम कैलकुलेशन करते हैं रजिस्ट्रेशन लेने की, तो वहां पर क्या ये जो ट्रांजैक्शंस हम करते हैं इंट्राडे ट्रांजैक्शंस, तो यहाँ से जो प्रॉफिट या लॉस होता है तो क्या ये भी हमारा उसमें ऐड होगा उसकी टर्नओवर में, अगर हमें रजिस्ट्रेशन लेने की रिक्वायरमेंट है या नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मेरी नॉलेज है, जितना मैंने समझा है, जितना मैंने एडवाइस ली है सीए वगैरह से, उनके हिसाब से जो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शंस हैं या जो सैलरी ट्रांजैक्शंस होती है, यानी अगर आप कहीं से सैलरी वगैरह ले रहे हैं, कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, तो उस केस में वो सारी चीज़ें जीएसटी के दायरे से बाहर हैं, उन्हें गुड्स और सर्विसेज नहीं माना जाता है। यानी जो आपकी सिक्योरिटीज़ है, जैसे डिलीवरी हो, डिलीवरी में आप शेयर्स बाय या शेयर करते हैं, इंट्राडे हो गया, एफ एंड ए हो गया, ये सारी चीज़ें जीएसटी के दायरे से बाहर हैं। तो इन्हें, इन सारी चीज़ों को जीएसटी के टर्नओवर कैलकुलेट करने में यूज़ नहीं किया जाता है। तो मेरे हिसाब से जीएसटी की रजिस्ट्रेशन के लिए जो थ्रेशोल्ड थ्रेशोल्ड लिमिट है वहां पर इन सारी चीज़ों को नहीं लिया जाता है उनकी टर्नओवर को कैलकुलेट करने के लिए। तो फ्रेंड्स अब आपको मैं नेक्स्ट एंट्री बता रहा हूँ, जो कि मैंने बोला कि बहुत टफ एंट्री है और ये आपको नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ। ये जो एंट्री है मोस्टली डिलीवरी के केस में की जाती है, लेकिन आप चाहें तो इंट्राडे के केस में भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको ये सजेशन नहीं दूंगा कि इस तरीके की एंट्री आप करें, क्योंकि इसमें क्या होगा कि आप काफ़ी सारे लेजर्स बनाएंगे, क्योंकि हर दिन आप जो शेयर परचेज करेंगे फिर वो सेल करेंगे, तो आप पूरे साल में कितनी ट्रांजैक्शंस करेंगे इसकी कोई गिनती नहीं है। तो उस केस में आप कितने लेजर्स बनाएंगे, मतलब स्टॉक्स को परचेज करने के लिए फिर सेल करने के लिए। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं, अगर आपको अच्छा लगे तो आप ये एंट्री कर सकते हैं। इस केस में भी आपको क्या करना है, जर्नल वॉचर में ही एंट्री करनी है और इंट्राडे ट्रांजैक्शन में आके कर सकते हैं जो एक वाउचर बनवाया था, और यहाँ पर डेट डाल देंगे, कॉन्ट्रैक्ट नोट जो है उसका नंबर डाल देंगे। अब यहाँ पर देखिए, जैसे कि यहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है कि ये मैंने परचेज किया दो सौ पंचानवे रुपए के रेट से, इतने सॉरी दो सौ पंचानवे शेयर परचेज किया इस रेट से, ठीक है। तो इसे मल्टीप्लाई करके जो भी अमाउंट आए वो आप डेबिट कर देंगे क्योंकि शेयर परचेज हो रहा है। फिर वापस से वो सेल हो रहा है क्योंकि इंट्राडे ट्रांजेक्शन है, तो यहाँ पर लिखा है दो सौ पंचानवे गुने इतना, ये करके फिर जो अमाउंट है उसे फिर क्रेडिट कर देंगे। एक बार वो परचेज हुआ, दोबारा सेल हुआ तो डेबिट क्रेडिट हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या है कि सी डी एस एल हम बेच रहे हैं, ये डिलीवरी वाला है, सेकंड आपको दिख रहा है डिलीवरी वाला है, यानी एक दिन पहले मैंने परचेज किया होगा वो मैं बेच रहा हूं, तो उसकी एंट्री कर देंगे। जो भी अमाउंट है यानी कि क्वांटिटी इंटू करेंगे इससे आपको अमाउंट से जो आएगा वो डाल देंगे, इससे भी क्रेडिट करेंगे। जब भी हम बेचते हैं किसी शेयर को तो उसे हम क्रेडिट करते हैं, ठीक है।
और जब परचेज करते हैं तो डेबिट करते हैं। फिर सीडीएसएल को मैंने ट्रेडिंग के रूप में भी यूज किया है, यानी कि, अ, सेम डे परचेज किया फिर सेल किया है, तो सात पीस परचेज किया है। फिर इसे भी, अ, मल्टीप्लाई करके यहाँ पर डेबिट कर देंगे जो भी अमाउंट आएगा, फिर क्रेडिट कर देंगे जो सेल है, सेल की जो फिगर है यानी सेवन इंटू अट्ठारह सौ अस्सी ये करके डाल देंगे। इसी तरीके से सारे गामा का भी जो है वो कर लेंगे। फिर जो चार्जेस है उसे डेबिट करेंगे, जो भी चार्जेस लगी है, तो चार्जेस जो फाइनल चार्जेस है जो यहाँ पर नीचे आपको दिख रही है पचास रुपया संतावन पैसा, अड़सठ रुपया बीस रुपया पचपन पैसा, इस तरीके से कर देंगे। फिर डेबिट कर देंगे जो वॉलेट है उसके लेजर को। हो गई एंट्री। और बाकी आप नरेशन में चाहें तो डाल सकते हैं जो भी डिटेल्स है आपकी कॉन्ट्रैक्ट नोट से देखकर कि इस शेयर को इतने हुए परचेज किया, इतने हुए सेल किया, इतनी क्वांटिटी की, ये सारा डाल सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से एंट्री मेनली डिलीवरी के केस में होती है, इंट्राडे में ये मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दी। यहाँ पर मैंने दोनों एंट्री करके दिखा दी आपको, डिलीवरी और इंट्राडे एक ही में करके दिखा दी, क्योंकि एक ही कॉन्ट्रैक्ट नोट बनता है जो भी आप पूरे दिन में ट्रांजेक्शन्स करते हैं। ठीक है, अब रही बात की मुझे जो प्रॉफिट हुई या जो लॉस हुई उसको मुझे देखना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे आप आ जाएंगे गेटवे ऑफ टैली पर, जब आप रहेंगे तो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में आएंगे, उसके बाद आप आ जाएंगे अकाउंट्स बुक में, फिर लेजर में आ जाएंगे। यहाँ पर जो भी आपके शेयर्स थे जिनका आपने लेजर बनाया था उसे ओपन कर लेंगे। तो जैसे मैंने आंध्रा, आंध्रा शुगर का ओपन कर लिया, यहाँ पर आप पीरियड डाल देंगे जिस भी पीरियड का आपको चेक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है दो सौ पंचानवे रुपये क्रेडिट, क्रेडिट का मतलब है प्रॉफिट, डेबिट में दिखेगा लॉस। ठीक है, तो आप अब क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करने के एंट्री करेंगे, जर्नल वॉचर में ही करेंगे। ठीक है, यहाँ पर जो, जो भी डेट है वो डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे आप, यहाँ पर जो शेयर है उसका नाम लिखेंगे, जैसे आंध्रा शुगर लिमिटेड है दो सौ पंचानवे। उसके बाद फिर यहाँ पर क्रेडिट में इंट्राडे प्रॉफिट है ना, ये वाला लेजर लेंगे, हो गई एंट्री, प्रॉफिट बुक हो गई। इसी तरीके से किसी में लॉस हो, जैसे सारे गामा का हम देख लेते हैं, इसमें पाँच सौ पंचानवे, इसमें भी प्रॉफिट है, एंट्री सेम वैसे ही होगी, खाली सारे गामा का डेबिट होगा लेजर और नीचे इंट्राडे प्रॉफिट का क्रेडिट होगा। उसी तरीके से जो भी होगा, मतलब जो भी जिसमें प्रॉफिट होगी सेम होगा, और अगर लॉस होगा तो एंट्री अपोजिट हो जाएगी, डेबिट हो जाएगा इंट्राडे लॉस वाला लेजर और क्रेडिट हो जाएगा जो भी शेयर का नाम है वो। हो गई आपकी। इसी तरीके से आपको एंट्री करनी है। तो टैली में मैंने एंट्री करना बता दिया, टर्नओवर कैसे कैलकुलेट करनी है ये बता दिया, कौन सी आईटीआर आपको फाइल करनी है ये भी मैंने बता दिया। आईटीआर थ्री मेनली इस केस में फाइल होगी, और, अ, ऑडिट कब होगी बता दिया, जीएसटी में जो है आपकी टर्नओवर में काउंट होगा कि नहीं होगा ये भी मैंने बता दिया। अब रही बात की income tax return में यानी आईटीआर थ्री में आप इसे कहां पर रिपोर्ट करेंगे, अब मैं वो आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगा कि आप आईटीआर थ्री में कैसे इंट्राडे की प्रॉफिट को रिफ्लेक्ट करेंगे। तो आपको आ जाना है ट्रेडिंग अकाउंट में।
ट्रेडिंग अकाउंट में आने के बाद आप यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं ट्वेल्व नंबर पॉइंट है, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर टर्नओवर फ्रॉम Intraday Trading में आप जो आपका टर्नओवर है और टर्नओवर निकालना मैं, मैंने कैसे आपको बताया है, जो भी आपको प्रॉफिट दिख रही होगी और जो भी आपको लॉस दिख रहा होगा पूरे साल में, दोनों को आपको जोड़ देना है, तब आपकी एब्सोल्यूट प्रॉफिट निकलेगी, वो आपको डालना है। मान लीजिए सौ रुपए का लॉस दिख रहा है, दो सौ रुपए की प्रॉफिट, तो दोनों को मिला देंगे तो तीन सौ होगा, वो आप यहाँ पर डाल देंगे। लेकिन जब intra, income from intraday trading ये जो फील्ड है, इसमें आपको सिर्फ प्रॉफिट वाली अमाउंट को डालना है, यानी जो प्लस में है वो डालना है, माइनस वाली को जोड़कर नहीं डालना है और ना ही माइनस वाली को डालना है, सिर्फ जो प्लस में अमाउंट रिफ्लेक्ट हो रहा है वो आपको यहाँ पर डालना होगा। और फिर हम यहाँ पर सेव कर देंगे और कंफर्म कर देंगे। जैसे ही कंफर्म करेंगे फिर उसके बाद आप देखेंगे पी एंड एल अकाउंट में यहाँ पर आपको दो सौ रुपये रिफ्लेक्ट हो रहा है, हो रहा है। मान लीजिए आपका इसमें कोई एक्सपेंस हुआ है, फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, जैसे होता है ना चार्जेस वगैरह, वो आप दिखाना चाहते हैं तो आप ऐड डिटेल्स में जाएंगे, यहाँ पर आप कंटिन्यू करेंगे, सेकंड पेज आएगा और यहाँ पर आप अदर एक्सपेंसेस में यहाँ पर डाल सकते हैं, जो भी आपको ब्रोकरेज वगैरह लगी है उसको यहाँ पर सेव कर सकते हैं, ठीक है, डालकर। फ्रेंड्स जैसे ही आप अपनी प्रॉफिट डालेंगे ट्रेडिंग अकाउंट में और उसे सेव कर देंगे, उसके बाद अगर आप जाकर देखेंगे इसमें शेड्यूल बीपी में, तो यहाँ पर आपको रिफ्लेक्ट होगा स्पेकुलेटिव बिजनेस में, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट होगा। तो बस यही तरीका है I T R three में इसे डालने का, ठीक है। और आप इसके लिए फाइल क्या करेंगे, अगर आपकी इंट्राडे से आ, कोई भी प्रॉफिट होती है तो आपको I T R three file करनी पड़ेगी। फ्रेंड्स मैं आपको एक और एंट्री दिखा रहा हूं। जैसे मानकर चलिए एक ही कॉन्ट्रैक्ट नोट के अंदर आपका, आपने डिलीवरी में भी स्टॉक लिया है और साथ में आपने ट्रेडिंग भी की है, यानी इंट्राडे भी किया है, और आप उसकी एंट्री करना चाहते हैं टैली के अंदर। तो अभी फिलहाल मैं मानकर चल रहा हूं, जैसे मेरा जो केस है उसमें क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले भी दिखाया है कि जो मुझे इंट्राडे है उसमें मुझे प्रॉफिट हुई है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ये जो दो सौ साठ रुपये चौसठ पैसा, इक्यानवे रुपये और पाँच सौ तिरपन, ये मुझे प्रॉफिट हुई है, ठीक है। और साथ में मैंने अपना एक शेयर बेचा है जो मैंने पहले कभी परचेज किया था। इस तरीके की अगर एंट्री करनी हो जिसमें आपको प्रॉफिट हुई हो और साथ में आपने कोई शेयर बेचा हो, खरीदा ना हो, तो उस केस में आपकी एंट्री इस तरीके से होगी जो आपको स्क्रीन पर रिफ्लेक्ट हो रही है। डेबिट करना होगा आपको जर्नल वॉचर में जो आपका ब्रोकर है उसके अकाउंट को, और यहाँ पर जो अमाउंट डालेंगे वो ये फाइनल अमाउंट डालेंगे जो नीचे यहाँ पर रिफ्लेक्ट होके आ रहा है। एंजल वन के केस में इस तरीके से आता है, बाकी हर ब्रोकर का अलग अलग केस है।
यहाँ पर जैसे सैंतालीस हजार आठ सौ पचपन दिख रहा है, ये आप डालेंगे। उसके बाद डेबिट करेंगे जो भी चार्जेस है उनके लेजर बनाकर, जो भी आपके चार्जेस लगते हों। उसके बाद क्रेडिट करेंगे इंट्राडे प्रॉफिट को, जो मैंने एक लेजर बनाया है, जो मैंने पहले भी आपको दिखाया, उसमें टोटल जो आपकी प्रॉफिट है वो आप दिखा देंगे जोड़कर। अगर उसमें कोई नेगेटिव होगी तो माइनस करके दिखा देंगे। और अगर मानकर चलिए कभी कोई जो आपको लॉस हो जाए इंट्राडे में, तो फिर इसे डेबिट कर देंगे, क्रेडिट नहीं करेंगे। यहाँ पर इंट्राडे लॉस का, अ, लेजर चूज करेंगे और उसे डेबिट करेंगे। और यहाँ पर आपको क्रेडिट करना है जो भी आपने शेयर बेचा है उसे, ठीक है। और इस तरीके से आपकी एंट्री हो जाएगी। बाद में आप नरेशन में लिख देंगे जो भी आपको लिखना हो अपनी कॉन्टैक्ट नोट से देखकर। अगर मानकर चलिए आपने कोई शेयर परचेस किया होता तो ये जो यहाँ पर CDSL credit side दिख रहा है ये आपको डेबिट साइड रिफ्लेक्ट होता, और उस केस में फिर एंजल वन ब्रोकर आपको क्रेडिट साइड रिफ्लेक्ट होता। तो ये आपको अपनी समझ के हिसाब से करना होगा कि किसे क्रेडिट करना है किसे डेबिट करना है। जब भी कोई शेयर परचेस करेंगे तो उस केस में वो डेबिट होगा, सेल करेंगे तो क्रेडिट होगा, प्रॉफिट होगी आपको इंट्राडे में तो वो क्रेडिट होगी, लॉस होगा तो डेबिट होगा, और एक्सपेंस हमेशा डेबिट में ही जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। बस आपकी जैसे परचेज सेल की सिचुएशन चेंज होगी तो थोड़ी सी एंट्री चेंज हो जाएगी क्रेडिट और डेबिट में, ठीक है। इस तरीके से भी आप एंट्री कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी, और अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है ये वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends for watching my video.